और अभिनंदन करता हूँ। आज जैसा कि आप सभी को इंतज़ार था कि जो result आने वाला है ssc cgl 2019 का, ssc cgl 2019 का result का इंतज़ार आप सभी को था और वो 20 तारीख की डेट जैसी दी गई थी, क्योंकि शनिवार है, विभागीय छुट्टी भी रहती है, सो वो result आज के दिन निकाल दिया गया। लेकिन उसके अंदर एक सवाल जो सबके मन में गूंज रहा है, और उससे पहले की भी बैकग्राउंड की स्टोरी भी बात बताऊं कि जब एग्ज़ामिनेशन हो रहे थे और 15, 16, 18 के बाद जब की आई थी टेंटेटिव की, उसके बाद एक जो दौर चलता है कि सर कितने पे कट ऑफ जाएगी, क्या होगा क्या नहीं होगा। सो हम लोगों ने भी प्रेडिक्ट यही किया था कि 500 के आसपास आपका टीयर 2 तक का स्कोर जाना चाहिए, लेकिन वो 528.38462 जो जनरल की कट ऑफ गई है जो लिस्ट 3 के हिसाब से, तो वो अपने आप में एक अप्रत्याशित है। और ऊंची कट ऑफ को देखते हुए इसके अंदर 528 के अंदर 8674 स्टूडेंट्स यहाँ पर सेलेक्ट हुए हैं। अब दूसरी बात ये आती है कि अगर इतना बड़ा नोटिफिकेशन एक दिन पहले, और इससे पहले मुझे लगता है कि कल भी मैं वहाँ डिपार्टमेंट में था सीजीओ कॉम्प्लेक्स, तो इतनी फ्यूम्स थी कि उनका ये result तैयार है, कम से कम एक वो ये तारीख भी दे देते कि टीयर 3 का result आखिर कब आएगा। और अभी एक दो लोगों से मेरी अभी बातचीत हुई तो उन लोगों ने इनपुट दिया कि वो लोग इस इंतज़ार में थे कि टीयर 2 का result, टीयर 2 का पेपर कंडक्ट हो जाए सीएचएसएल का, और टीयर 3 के पेपर्स भी अब जाकर चेक होने शुरू होंगे अब जाकर। तो मुझे लगता है कि ये चीज़ें अपने आप में अब एक लॉन्ग एंड टॉयलिंग प्रोसेस अपने आप में हो जाता है। और उस चीज़ के लिए आपको बोला गया है कि अभी 28 फरवरी 2021 यानी इस साल के अंतिम, मतलब इस महीने के अंतिम दिन पर आपको फाइनल आंसर की दी जाएगी, और जो एक महीने के लिए आपके पास वेबसाइट पर मौजूद रहेगी। और लास्ट क्लोज जो लिखा है, मार्क्स ऑफ द क्वालिफाइड और non qualified candidates in tier 2 examination will be uploaded on the website of the commission together with the marks of the tier 3 examination after declaration of the result of tier 3 descriptive paper. अब डिस्क्रिप्टिव पेपर को चेक कैसे और किस बिना पर चेक किया जाएगा? अभी तक आप नवंबर में 22 नवंबर को उसका पेपर लेने के बाद दिसंबर, जनवरी और अब 20 फरवरी तक आखिर क्या कर रहे थे? तो क्या वो कॉपीज़ को चेक करना शुरू नहीं कर देना चाहिए था, या केवल और केवल आप 2018 की तरह 17 की तरह इसको भी किसी कारणवश लटकाने की कोशिश कर रहे हैं? सो इस मुद्दे पर चीज़ों को गर्म भी किया जा सकता है और हमें एक साथ होने की भी ज़रूरत है।
ताकि इसके अंदर हम ssc से ये डिमांड कर सकें कि अगले एक महीने के अंदर कम से कम वो सारी चीज़ों के चीज़ें बता दे कि हम एक महीने के अंदर आपका ये result देने वाले हैं। क्योंकि मुझे लगता है कि 31 मार्च तक अगर टीयर टू का और टीयर थ्री का result आता है तब कहीं जाकर आपकी फिर टाइपिंग और उसके बाद के सारे के सारे जो प्रोसेस इस समय आप सब लोग देख रहे हैं वो उसी तरीके से यूज़ हो गई। तो मुझे लगता है यहाँ पर पायल शर्मा पूछ रहे हैं कि सर इतना कट ऑफ कैसे है 528। सो मुझे लगता है कि इसके अंदर जो नॉर्मलाइजेशन का जो इम्पैक्ट आया है और नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स जो थे सोलह तारीख के वो ज़्यादा थे, तो उनकी तरफ कहीं ना कहीं झुकाव बढ़ा होगा और अभी मार्क्स आने पर पता चलेगा कि उनके कितने कितने मार्क्स वहाँ पर इंक्रीज़ हुए हैं। सो असली जो पिक्चर क्लियर होगी आपकी नॉर्मलाइजेशन की कि किसके कितने मार्क्स बढ़े हैं, वो सारी की सारी चीज़ें आपकी 28 तारीख को फाइनल कट ऑफ लिस्ट आने के बाद होगी। और एक्चुअली जो सारी चीज़ होगी उसके अंदर जो बेसिक बातें समझ में आएंगी वो फाइनल कट ऑफ के बाद, यानी कि टीयर टू और टीयर थ्री के बाद समझ में आएगी। लेकिन बेसिक जो मार्जिन है वो मार्जिन पूरा का पूरा आपके पास टीयर टू का 16 तारीख का एग्जामिनेशन दे रहा है और 18 का आसान होना वो 16 वालों को एक कंपैरेटिव फ़ायदा पहुंचाने की कोशिश करता है। सो लगे रहिए और बने रहिए। और आप लोगों को अगर लगता है कि इन चीज़ों को अ, अच्छे मकसद से एक बार उठाया जा सकता है और जाकर एक बार बात की जा सकती है और ssc पर सब लोग मिलकर अगर इसके ऊपर काम कर सकते हैं और कोई भी अगर इस तरह की चीज़ें अधिकारी वर्ग पर या कमीशन पर या चेयरमैन साहब पर कोई भी अगर दबाव बनाने की भी कोशिश की जाए तो एक रिप्रेजेंटेशन हम सभी की तरफ से दी जा सकती है कि कम से कम एक चीज़ कहे कि वो टीयर टू प्लस टीयर थ्री का फाइनल result कब देंगे, इसकी डेट दे दीजिए। और वो भी ऐसे नहीं कि सीएचएसएल का जैसे result की डेट दी थी कि 30 जून को देंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। बिल्कुल अनुराग बंसल, मैं आप की बिल्कुल बात को तैयार हूँ और साथ हूँ कि ssc को बोलो result फास्ट देने के लिए, तो बिल्कुल result आपका फास्ट ही आना चाहिए। लेकिन ये स्लो संस्था बन चुकी है अपने आप में। सो मुझे लगता है मेरी एंटिसिपेशन तो कुछ भी नहीं कह रही संदेश भैया, लेकिन मेरी एंटिसिपेशन तो मतलब बहुत बेकार हो चुकी है। The negative vibes is constantly coming in my mind, और इसलिए मुझे लगता है कि हमें इस चीज़ के तो फाइनल result के लिए कितना इंतज़ार करना पड़ेगा, एक बार आप लोग भी कमेंट बॉक्स में डालिए कि क्या ये जायज़ मुद्दा है या नहीं। और इसी मुद्दे के साथ मैं फिर से कल एक बार फिर से आंसर कल फिर से एक बार आपके साथ लाइव जुड़ूंगा।
अठारह वालों के साथ तो गलत है बिल्कुल। फाइनल कट ऑफ क्या हो सकती है? सो मुझे लगता है फाइनल कट ऑफ में सिक्सटी मार्क्स और जोड़ लोगे तो छः और दो आठ, फाइव एटी एट के आसपास की कट ऑफ बनेगी ये। और सिक्सटी या फिफ्टी फाइव को एवरेज मान के चलो, क्योंकि अनसर्टेनिटी ऑफ द टॉपिक कई बार इस तरह से हो रही है। एक बच्चा लिख रहा है सी एच एस एल अट्ठारह के बारे में भी बोलो। तो भैया बिल्कुल बोल रहा हूँ मैं, तो तीस जून से का उन्होंने डेट दे रखी है और वो बार बार दबाव बनाने के बाद भी उन्होंने कोई भी इस तरह की चीज़ें नहीं की। अट्ठाईस फरवरी को किस चीज़ की आंसर की आएगी, वो आपने जो आंसर पुट किए थे, जिनको रिप्रेजेंटेशन डाला था, उस चीज़ के करेक्ट आंसर करके वो चीज़ें बता देंगे रोहित भाई, ठीक है। सी एच एस एल दो हज़ार अट्ठारह का टाइपिंग का result पहले आएगा या डी वी पहले होगा? मुझे लगता है पहले वो टाइपिंग का result तो फाइनल result के साथ ही देते हैं, तो पहले तो डी वी दे देंगे वो लोग। चलिए, सो इन तमाम मुद्दों के साथ फिर से जुड़ने का प्रयास करेंगे। मैं चाहूँगा कि आप में से कितने लोगों ने आईबी का एग्ज़ामिनेशन दिया है और कल आईबी के एग्ज़ामिनेशन की आखिरी डेट भी है, तो जितने लोग भी आईबी का एग्ज़ामिनेशन दे चुके हैं या दे रहे हैं वो लोग भी बढ़िया से अपनी तैयारी करते रहें। और कितना आपको लगता है कि आपका पेपर कितने मार्क्स का हुआ है, और अगर पिछले साल की कट ऑफ को देखें तो वो 67 मार्क्स की गई है। इस बार भी अगर जीके और जीएस के लेवल को देखें तो आपका बंटाधार होने की स्थिति हो गई होगी, क्योंकि एक अच्छे लेवल की यूपीएससी लेवल की चीज़ें अब लगातार ssc के भीतर भी इंट्रोड्यूस की जा रही है। आपके इंग्लिश के लेवल को वही ssc लेवल को यूज़ किया गया है, लेकिन साथ ही साथ उसके अंदर स्टैंडर्ड बढ़ाने के बाद जो जीके और जीएस की की गई है वो आपको एक अलग लेवल पर सोचने के लिए भी विवश करती है कि इस बार टीसीएस पैटर्न के अंदर भी अगर सीजीएल लेवल और सीएचएसएल का जो अप्रैल और मई के अंदर प्रीलिम्स का एग्जामिनेशन है, जो लोग अपना ख्वाब पाले बैठे हैं कि सर हमें अपने मार्क्स जो हैं वो डबल ए ओ या जे एस ओ लेवल के चाहिए, सो डबल ए ओ की तो खैर पोस्ट उतनी है ही नहीं इस बार, तो मुझे लगता है कि यहाँ पर सारी चीज़ें इस तरह की गड़बड़ सी ना हो जाए। तो ये जो फरवरी के कुछ दिन और मार्च का कुछ दिन बचे हुए हैं, ये आपके लिए एक गोल्डन पीरियड है जिसमें आप अपनी जीके और जीएस को बहुत अच्छे से मजबूत कर लें। Now you have faced your challenges, आपने अपनी कई चुनौतियाँ देख ली है। कई बच्चे ईपीएफओ का तैयारी कर रहे हैं और कई बच्चे आईबी का पेपर दे चुके हैं और ssc जिनकी ख्वाब की दुनिया से अब बढ़ता जा रहा है उम्र के साथ या इसके अपने लेट लेट होने के कारण, लेट लतीफ़ी के कारण, तो मुझे लगता है कि अब आप डिसीज़न ले चुके होंगे कि आपकी तैयारी का अगला मोड़ क्या हो। इसी के साथ साथ जो बच्चे किसी भी तरीके से अपने आप को मान रहे हैं कि उनका 80 प्लस स्कोर रह, रहेगा या रह सकता है, वो लोग ज़रूर से ज़रूर अपनी डिस्क्रिप्टिव की तैयारी शुरू ज़रूर कर देना, जो आपके पास आईबी के लेवल की है। जैसा कि मैंने अपनी क्लास में भी बताया था, आईबी के एग्जामिनेशन के अंदर आपकी सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत है वो है इंटरनल सिक्योरिटी और जितने भी आपके पास साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड चीज़ें हैं वो, वारफेयर से रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स रहते हैं वो, तो कोशिश कीजिएगा उन टॉपिक्स के ऊपर बढ़िया से प्रेसी पढ़ने के बारे में, कॉम्प्रिहेंशन पढ़ने के बारे में और एसे राइटिंग को बराबर, क्योंकि इसके अंदर जो वर्ड लिमिट है वो 400 वर्ड्स है, 250 वर्ड नहीं है जो आप सीजीएल और सीएचएसएल के लिए तैयार करते हैं। सो अपने आप को यूपीएससी लेवल के टॉपिक्स के हिसाब से बनाइए, जिसके लिए ssc tube की पूरी की पूरी टीम और इस बार तो एक्सपर्ट्स की टीम भी आपके साथ बराबर काम कर रही है। तो इन्हीं सब चीज़ों के साथ जुड़ते रहेंगे। खैर, मैं जो लाइव आया था वो इसी चिंता को बताने के लिए आया था कि आखिर अब इतनी हाई कट ऑफ के बाद फाइनल result की भी एक डेट दे देते ये लोग, तो ये स्लो सर्विस कमीशन ना होकर मेरे ख्याल से एक स्मूथ सर्विस कमीशन की भूमिका में होता, तो इसका विश्वास ज़्यादा बनता। तो इसी तरीके से जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं वो लोग अपने साथियों को एक बार कमेंट में टैग ज़रूर कर देना, ताकि मुखर्जी नगर में एक बार हम सब लोग मिलें, इकट्ठे हों, जो लोग हो सकते हैं। बाकी लोगों से मैं डिजिटली मिलूंगा ताकि हम एक बार सीजीओ कॉम्प्लेक्स जाकर इसका रिप्रेजेंटेशन दे सकें, ताकि ssc से तुरंत एक दो तीन दिन के अंदर अंदर ही हम फाइनल डेट की डिमांड कर सके कि टीयर टू का result आने के बाद टीयर थ्री की जो कॉपीज़ है वो कब तक चेक होकर और कब तक हमारा फाइनल result ड्राफ्ट हो जाएगा, और उसकी हम डेट अपनी तरफ से देने की भी कोशिश करें ताकि कम से कम उस बेंचमार्क तक काम हो। आज के लिए एक बार इतना ही, उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छा रहेगा। Thank you so much. Gufran संदेश कह रहे हैं कि sir make a video for students how to make strategy for SSC CGL pre and mains. इसके लिए आप संदेश भैया कम से कम एक या दो दिन रुको, मैं खुद इसके ऊपर लाइव आकर बात करूंगा, ठीक है। सो इसी तरीके के कुछ सेशंस रखेंगे जिसके अंदर हम वन टू वन इस तरह से बात करेंगे, वर्क फ्रॉम होम टाइप की चीज़ें हैं, मुझे भी अच्छा लगेगा। अभी फ़िलहाल मुझे लग रहा है कि कुछ लाइटिंग वाइटिंग के इश्यूज़ आपको लग रहे होंगे, उसको भी ठीक ठाक करने की एक बार कोशिश करूँगा। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय। शुक्रिया।